भारत मता की इनकलाब बन दे लव यू टू लव यू थ्री लव यू फोर आज यहां पे आई हुए सभी मंत्री गन सभी MLA, सभी सांसर, सभी कांसलर और आम आदमी पार्टी के सभी नेटा गन आप सब लोगों को मेरा नमश्कार, सब को मेरा प्रणाम आज यहां पे हमारी पार्टी का एक तरह से शीर शनेतागन मौजूद है हमारे कांसलर्ज, मंत्री, MLA's, MP's और सीनियर ओफिस बेरर्ज हमें आज यहां क्यों इकठा होना पड़ा सबसे पहले मैं वो बताना चाहूंगा प्रणामंत्री जी ने आम आदमी पार्टी को पूरी तरह से खतम करने और कुचलने का इरादा बनाया है क्रश करने का इरादा बनाया है उसके लिए इन लोगों ने एक ओपरेशन चालू किया है अपने अंदर जिसका नाम है ऑपरेशन जाडू ये मुझे कैसे पता चला बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो प्रणामंत्री जी से मिलने जाते हैं उन में से कई ऐसे भी लोग है जो हमें भी जानते हैं उन से मिलके आते हैं और हमें भी जानते हैं उन्होंने बताया और लगबग सब लोगों का एक ही वर्जन था कि प्रधान मंत्री जी ने छूटते ही आम आदमी पार्टी की बात शुरू की और उन्होंने कहा कि ये आम आदमी पार्टी वाले बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं ये प्रधान मंत्री जी के शब्द हैं जो मुझे उन कई लोगों ने बताये जो उनसे मिलके आते हैं कि मोधी जी का कहना है कि ये आम आदमी पार्टी बहुत तेजी से बढ़ रही है इनके कामों की चर्चा पूरे देश में होने लगी है और आने वाले भविश्य में राष्ट्रियस तरपे और कई राज्यों के अंदर आम आदमी पार्टी बीजेपी के लिए कड़ी चुनौती हो सकती है इसलिए प्रधान मंत्री जी का मानना है और कहना है इसलिए जरूरी है कि इस पार्टी को अभी तुरंट खतम कर दिया जाया है इसके पहले कि ये पार्टी ज्यादा बढ़े और भविश्य में बीजेपी भविश्य में बीजेपी के लिए चिंता मत करें चिंता में बोशेव इसके पहले कि आमादमी पार्टी बीजेपी के लिए चिंता में बड़ी बने उसको यहीं पे कुछल देना जरूरी है उसके लिए उन्होंने ऑपरेशन ज्भाडू चालू किया है इस ऑपरेशन ज्भाडू के तहट आमादमी पार्टी के बड़े नेताओं को गिरफ्तार किया जाएगा गिरफतार किया जा रहा है आने वाले समय में आम आदमी पार्टी के बैंक अकाउंट को सीज किया जाएगा E.D. का वकील औरेडी कोट में ये बयान दे चुका है कि चुनाव के तुरंट बाद आम आदमी पार्टी के बैंक अकाउंट सीज किये जाएंगे यह मैं अपनी मर्जी से नहीं बोल रहा उन्होंने का अभी सीज करने थे लेकिन अभी हम इनके सीज करेंगे तो इनको सिंपथी मिलेगी तो चुनाव के बाद वो आम आदमी पार्टी के बैंक अकाउंट सीज करेंगे और आम आदमी पार्टी को दफ्तर खाली कराके आम आदमी पार्टी को सड़क पे लाया जाएगा ये तीन ये तीन प्लान इन्होंने बनाए है हमारे निताओं को गिरफ़तार करने का हमारे बैंक अकाउंट सीज करने का हमारे दफ्तर को खाली कराने का उन्हें लगता है कि वो इस तरह से आम आदमी पार्टी को खतम कर देंगे उन्हें लगता है कि वो इस तरह से आम आदमी पार्टी का विनाश कर देंगे मैं उन्हें कहना चाहता हूं कि ये आम आदमी पार्टी चंद लोगों की पार्टी नहीं है ये आम आदमी पार्टी 140 करोड़ लोगों के सपनों की पार्टी है आम आदमी पार्टी कोई पार्टी नहीं है जिस किसम के काम हम लोगों ने दिल्ली और पंजाब में कियें 75 साल के अंदर इस देश के लोगों ने ऐसे काम कभी नहीं देखे थे ये विचारधारा इस किसम के काम कि सरकार ऐसे भी चल सकती है सरकार इतनी मांदारी से भी चल सकती है ये बात ये विचारधारा देश के अंदर बड़ी तेजी से फैल रही है और जो सपने सरकारों को लेके एक आम आदमी इस देश के अंदर देखा करता था वो सपने अब लोगों को सच होते वे नजर आ रहे हैं ये हो सकता है दिल्ली के अंदर पंजाब के अंदर हमने सरकारी स्कूल शिक करने चालू कर दिये दिल्ली के अंदर सरकारी स्कूल शांदार कर दिये गरीब बच्चे को अच्छी शिक्षा मिलने लगी ये मोधी जी नहीं कर पा रहे तो उन्होंने तैय कि इनको रोको इनको गिरफतार कर लो मनीज सिसोदिया को गिरफतार कर लो केजली वाल को गिरफतार कर लो इनके स्कूल बंद कर दो हमने दिल्ली के अंदर पंजाब के अंदर धेरो महला क्लिनिक खोल दिये सरकारी अस्पताल ठीक कर दिये लोगों के लिए फ्री इलाज का इंतिजाम कर दिया मोधी जी नहीं कर पा रहे इन्होंने का केजनी वाल को गिरफतार करो इनके अस्पताल बंद करो इनके मोहला क्लिनिक बंद करो हमने दिल्ली में पंजाब में बिजली मुफ्त कर दी वो इन से नहीं हो पा रही जहां जहां इनकी सरकारे गाटे में चल रहे हैं इनके पास पैसा ही नहीं है हमने पैसा बचा बचा के इमानदारी से पैसा बचा बचा के बिजली फ्री कर दी अब हम महिलाओं को 1000-1000 रूपे देने जा रहे हैं हर मही में उनके खातों में 1000-1000 रूपे डलवाएंगे ये बात पूरे देश में फैलती जा रही है ये तेजी से मैं जहां जाता हूं पूरे देश भर में घूम रहा हूँ इस टाइम में मैं जहां जाता हूँ लोग कहते हैं के जिवाल जी आपने दिल्ली पंजाब में स्कूल बड़े अच्छे कर दिया के जिवाल जी आपने भिजली ठीक कर दी के जिवाल जी आपने भिजली मुफ्त कर दी अपने आप चारों तरफ आम आदमी पार्टी की चर्चा फैल रही है आम आदमी पार्टी अब एक विचार है इसके नेताओं को तो गिरफ़तार कर लोगे इस विचार को कैसे गिरफ़तार करोगे विचार को गिरफ़तार नहीं किया जा सकता गीता में भी लिखा है, इसको कैद नहीं कर सकते, इसको जला नहीं सकते, इसको काट नहीं सकते, इसको गीला नहीं कर सकते, ये विचार है, इसको कैद नहीं कर सकते, ये चारों तरफ फैल रहा है पूरे देश के अंदर, ये ऐसा विचार है जिसका विनाश नहीं किया जा सकत यह अपने आप फैलता जा रहा है विचार, मैं प्रधान मंत्री जी को कहना चाहता हूँ, आप एक नेता को गिरफ्तार करोगे, मेरी भारत मा की कोख इतनी जाधा वो है कि सो नेता पैदा होंगे इस कोख से, आप एक केजरीवाल को गिरफतार करोगे सौ केजरीवाल पैदा होंगे इस देश के अंदर हजार केजरीवाल पैदा करेगी मेरी भारत मा आप करके देख लो पिछले कुछ सालों में जब से हम 2015 से सब्ता में आए हैं कितने आरोप लगाए इन्होंने केजरीवाल भष्टा चारी है केजरीवाल ने बसों में घोटाला कर दिया पानी में घोटाला कर दिया बिजली में घोटा पता नहीं कितने आरोप लगाए कुछ नहीं चिपका कुछ नहीं चिपका जनता बेवकूफ थोड़ी है कुछ निचिपका इन्होंने इतने आरोप लगाए अब कह रहे हैं कोई शराब घोटाला हो गया शराब घोटाला हो गया जनता पूछ रही है इनसे अब मैं हमें जवाब देने की जनता पूछ रही है अब शराब घोटाला हो गया पैसा कहा है कहा गया वो पैसा खुदी जाके ये सुप्रीम कोट में कहते है हाँ जी पैसे की तो कोई रिकवरी नी होई तो क्या हवा में हो गया क्या शराब गोटाला कहीं बाकी रेडवेड मारते हैं ये कहीं नोटों की गड़ियां मिलती है कहीं ज्वेलरी मिलती है यहां तो कुछ भी नहीं मिला क्यवनी नहीं मिली कहते हैं सौ करोड का गोटाला हो गया हजार करोड का हजार रुपे भी नहीं मिले सौ रुपे भी नहीं मिले कहा गए सारे पैसे बिलकुल फरजी केस इनों ने बना बना के हमारे लोगों को गिरफतार किया पंजाब चुनाव के पहले याद करो पिछले 2022 में जब पंजाब चुनाव हुए थे इन्होंने एक अबोहर के अंदर रैली में चुनाव के तीन दिन पहले प्रधान मंत्री जिने अपने मूँ से बोला था वहां जाके अब और की रैली में केजरीवाल खालिस्तानी आतंकवादी है केजरीवाल खालिस्तानी बना के खालिस्तान बना के वहां का प्रधान मंत्री बनना चाहता है इतनी वाहियात और इतनी बेवकूफी वाली बात आप प्रधान मंतरी के मूझ से सुनते हैं तो हमें दया आती है अपने देश के अंदर की कैसे प्रधान मंतरी है इस तरह से जिस तरह से बेतु की बास और अभी तो देखना 25 तारीक को दिल्ली का चुनाव है एक तारीक को पंजाब का चुनाव है आने वाले 10-15 देंके अंदर ये कैसी कैसी मंञढंत बाते लेकी आते हैं ये लोग ऐसी और बहुत सारी बाते आने वाले है ये किसी भी हद तक जा सकते हैं ये किसी भी नीचिता तक गिर सकते हैं ये लोग कुछ भी कर सकते हैं, आने वाले समय में आप लोग सतर करेना, आम आदमी पार्टी और आम आदमी पार्टी का एक एक नेता आग से गुजर के निकला है, अगनी परिक्षा दे के आया है, हम वो लोग हैं जो खुद बखुद हमें पता चलता है, हमारा कोई पाचार कर रहा, खुद ही निकाल देते हैं, कई बार ऐसे किस्से हुएं जब दिल्ली के एक मंतरी को निकाल दिया, पंजाब के एक मंतरी को जेल भेज दिया, खुद बखुद हम निकाल देते हैं, अब पिछले दो साल से इन्होंने हमारे नेताओं को गिरफतार करना चाल मेरे पिये तक को गिरफ़तार कर लिया अब रागव चड़ा बाहर से आए हैं पर इसको कहरें उसको भी गिरफ़तार करेंगे कहरें आतीशी जी को गिरफ़तार करेंगे सौरब जी को गिरफ़तार करेंगे कहरें कहला इस गयलोद को गिरफ़तार करेंगे तो मैं आज हम सब लोग के कठ्थे हुए हैं प्रधानमेंतरी जी को कहना चाता हूं आप एक एक करके एक एक करके दुखी हो रहे हो हम सारे ही आ जाते हैं आज आज हम सब को गिरॉफ्तार करके देख लो आज आप हम सब को गिरफ्टार कर लो हम कोई दरने वाले नहीं हैं मैं जेल में था पचास दिन उस समय का मैंने पूरा सदूपयोग किया दो बार गीता पड़ी पूरी गीता और गीता भी जैसे शलोक का अर्थ होता है के वल वो अर्थ नहीं मैंने वो एक एक शलोक के तीन तीन चार चार पेज का विस्वरित वर्नन जो है वो डीटेल्ड गीता दो बार पड़ी एक बार रमायन पड़ी पूरा आप हमें सब को जेल में भेज दो और देख लो एक बार करके देख लो कि आम आदमी पाटी का विनाश होता है आप हम आदमी पाटी और बड़ी बनती है एक बार करके देख लो मोधी जी अभी हम सारे जने यहां से चलेंगे शांती से चलेंगे कोई शोर शराबा नहीं मैं सबसे आगे रहूँगा मेरे पीछे पीछे सब चलेंगे अगर हमें बीजेपी हेड़कौटर तक जाने देंगे हम वहां तक जाएंगे नहीं जाने देंगे जहां रोकेंगे हम वहीं रुक जाएंगे वहां सड़क पे बैठ जाएंगे आदा गंटा बैठेंगे इंतजार करेंगे अगर वो हमें आके गिरफतार करते हैं अगर वो आके गिरफतार नहीं करते तो यह आज उनकी हार होगी यह उनकी हार होगी आदे घंटे के बाद हम उटके वापस आ जाएंगे ठीक है आदे घंटे बैठेंगे मैं आप सब लोगों को कहना चाहता हूँ आने वाले समय में बहुत बड़ी चुनोतियां आने वाली है बहुत बड़ी चुनोतियां आने वाली है उन सभी चुनोतियों के लिए संघर्श करने के लिए आप लोग तयार रहना एक ही चीज याद रखना जितनी बड़ी बड़ी चनौतिया पास्ट में हमारे को प्रास आई और जितने बड़े बड़ी मुसीबतें आई और जितना आराम से हम लोग उसमे से निकल गए ये कोई चमतकार से कम नहीं है दस साल की पार्टी का जिस तरह से विस्तार हुआ ये कोई चमतकार से कम नहीं है ये केवल एक ही चीज की वज़े से है उपर वाले का हाथ आपके उपर है बजरंग बली का हाथ आपके उपर है अगर ये हाथ नहीं होता आज तक हम खतम हो गए होते इतने बड़ी चुनोती आई हैं हमारे जिन्दगी में पिछले दस साल में आज तक हम खतम हो चुके होते अगर उपर वाले का हाथ हमारे उपर नहीं होता तो उपर वाला आपके साथ है सच्चाई के रस्ते पे चलो डगमगाना मत बहुत बड़ी बड़ी चुनोती आएंगी लेकिन उन सारी चुनोती यों से निकल जाएंगे क्योंकि हमारी मन्शा हमारी इंटेंशन साफ है हम देश खीक करना चाते हैं हम समाज के लिए काम करना चाते हैं आज भगवन समान साब को بھی आना था उनका फोन आया मेरे पास लेकिन मैंने कहा कि चुनाव का टाइम है आप वहीं पे पंजाब के भी बहुत MLS का फोन आया मैंने उनको आने नी दिया मैंने कहा कि आज अगर ये हम सब को गिरफतार कर लेते हैं तो कल आप आ जाना फिर गिरफतार होने के लिए तो मैंने आज उनको नी आने दिया